फ्रेंज आज के स्वीडियों हम बात करने वाले हैं कि SBI के दुवरा जो भी हमें reward point मिलते हैं उसे कैसे redeem कियाता है या फिर उसका कैसे इस्तिमाल कियाता है जैसे कि आप सभी को पता होगा कि SBI के debit cards है या फिर जोनों applications है हम कोई भी shopping करते हैं या फिर किसी merchant के पास पैसा को ट्रांसपर करते हैं या फिर कोई बिजली बिल या फिर वाटर बिल को हम भरते हैं इसके लिए हमें reward point मिलते हैं तो आज कि स्वीडियों में वही जानेंगे क कि आपके पास भी SBI reward बहुत सार अगी कठा हो चुका है और आप उसे redeem करना चाहते हैं या फिर उसे यूज करना चाहते हैं तो यह वीडियों के लिए important हो जकता है तो बनने इस वीडियों पूरे last तक क्योंकि इस वीडियों पूरे DTS में और स्टे बैस्टे पच्छे से ज तो फैंस आईए हम जान लेते हैं कि जो भी हमारा reward point मिलता है उसका इस्तमाग हम कैसे करते हैं या फिर उससे हम recharge कैसे कर सकते हैं तो इसके लिए हम योनो SBI में login हो जाएंगे आपको भी हो जाना है तो देखिए आपके सामने कुछ इस इंटेवे सो हो जाएगा simply आपको इस उसके अदब के सामने एक 9 defense हो जाएगा यहाँ पर जितने भी आपके पास reward point एबलेवर होंगे वो यहाँ पर सो हो जाएगे यानि कि जितने भी आप invest किया है और जितना भी आपको reward point मिला हुआ है वो यहाँ पर सो हो जाएगा इसके पहले भी हम redeem कर चुके हैं देखिए य redeem point मतलब कि हम 992 point को यूज कर चुके हैं वैसे ही हम आपको भी बताएंगे कि आप भी अपना reward point को कैसे redeem कर सकते हैं और अपना mobile recharge को कैसे कर सकते हैं इसके पहले थोड़ा और आपको नीचे दिखा देता हूँ कि देखिए कैसे आपको reward point मिलता है जैसे कि आप कोई भी debit card के through किसी भी transaction को करते हैं या फिक कोई online merchant कोई पैसा को transfer करते हैं या फिर shopping करते हैं तो उसमें आपको reward point मिलते हैं जैसे कि हमको यहाँ पे 100, 400, 100 वैसे ही आपको यहाँ पे थोड़ा और इस को नीचे करके दिखाऊंगा तो यहाँ पे और भी आपको देखनों को मिल जाएंगे एक reward point का value हता है 25 पैसा है यानि आपके पास 100 reward point है तो आपका 25 रुपया बन जाएगा ठीव फैंस तो आईए हम जान लेते हैं कि कैसे अपने mobile recharge को करते हैं और इसे कैसे redeem करते हैं तो redeem करने के लिए आपको यहाँ पर redeem नाव पर क्लिक करना है उसके बाद आपके सामने एक disclaimer स जो हो जाएगा यहाँ बोल्ड आएकर आप यहाँ पर आईगरी पर क्लिक करते हैं तो आपको यह thought party यह website पर लेकर चला जाएगा जहां से अपना reward point को redeem कर सकते हैं या पिर अपना जो भी facility है यह जो भी इनके partner है इनके feature को यूज कर सकते हैं या फिर जो भी आप sale करना चाह है जाते हैं तो आप महाँ से कर सकते हैं तो इसके लिए आपको यहाँ पर आयगरी पर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सवेट किजियेगा तो जो भी इनके thought party site है वहाँ पर लेकर चला जाएगा तो आप देख सकते हैं यहाँ आपको बहुत से अप्सन देख SBI reward point को use करना चाते हैं या फिर उसमें से आप कोई सी भी product को buy करना चाते हैं तो simply आपको यहाँ पर click करना है उसके बाद इनके जो भी site ही यहाँ पर चले जाएगा और वहाँ से अपना जो भी product को buy करना चाते हैं वहाँ से आप कर सकते हैं तो फिलाल हमें जानना है कि अपने mobile recharge को कैसे करना है तो देखिए इसके लिए यहाँ पर तो option नहीं आ रहा है तो इसके लिए आपको यहाँ पर 3.1 लाइन पर click करना है तो देखिए यहाँ पर आपको और भी option देखनों को मिल जाएंगे अप जिसमें भी अपना reward point को use करना चाहते हैं आप कर सकते हैं तो हमें अपना mobile recharge को करना है तो इसके लिए हम यहाँ पर recharge पर click करेंगे उसके बद यहाँ पर आपको दो option और भी मिल जाएंगे कि आप mobile recharge करना चाहते हैं या फिर detach recharge तो हम यहाँ पर mobile recharge पर click करेंगे उसके बद आपके सामने एक नई डेफेश हो जाएगा यहाँ पर जो भी आपका mobile नमबर है वो यहाँ पर डालना है डालने के बाद जिसमें को आप operate करते हैं वो यहाँ से select कर लेना है कि आपका जो number है वो यह यह तिल का है इसके बाद जितना भी आप एमाउंट का recharge करना चाहते हैं वो यहाँ पर एमाउंट डालना है या फिर आपको यहाँ पर view plan पर click करके जो भी अपना plan को recharge करना चाहते हैं आप कर सकते हैं तो हमें यहाँ पर एक्टिवेट करना है तो इसके लिए हम यहाँ पर click करेंगे उसके बाद देखिए यहाँ पर select हो चुका है उसके बाद जो भी यह terms and condition है इसको आपको एसेट करना है एसेट करने के बाद यहाँ पर continue पर click करना है उसके बाद आपके सामने एक summary so हो जाएगा यहाँ पर जो भी आपका details है एक बाद verify कर लिजिए ज़री आपका सारा details सही है तो आपको यहाँ पर पोडशीट पर click करना है या फिर ज़री आपको कोई भी गलती लगता है या फिर कोई plan को change करना चाहते है तो इसके लिए simply आपको यहाँ पर back हो जाना है आपको payment details दिखा रहा है कि आपका जो reward point है वो आपका 196 point को आप रीडीम कर रहा है जदि आप इससे redeem करना चाहते है तो इसके लिए आपको यहाँ पर make payment पर click करना है इसके अलावा जदि आप कोई coupon code या फिर voucher code को इसमें apply करना चाहते है तो उससे भी apply कर सकते है तो मेरे पास कोई भी coupon या फिर voucher नहीं है तो हम यहाँ पर make payment पर click करेंगे उसके बद आपके registered mobile नवर पर कोटीपी चला जाएगा उस OTP को यहाँ पर डालना है या फिर जो भी आपके email IDs में registered है उस पर कोटीपी चला जाएगा उस OTP को यहाँ पर fill करना है fill करने के बद यहाँ पर confirm पर click करना है तो देखिए यहाँ पर लिख रहा है कि payment processing मतलब कि आपका जो payment है उप processing में चल रहा है इस पर चको आपको refresh नहीं करना है या फिर back नहीं होना है तो देखिए मेरा जो order है successfully हो चुका है यहाँ पर एक reference number so हो जाएगा उसके बद यहाँ पर नीचे में लिखा हुआ है कि congratulations your order has been placed successfully मतलब कि मेरा जो recharge है successfully हो चुका है तो इसे ही आप भी अपना simple system को follow करके जो भी आपको reward point मिला हुआ है उससे आप redeem कर सकते हैं या फिर उसका यूज कर सकते हैं ठीफ एंस तो बस आज के लिए इतना ही तो उमीद करते हूँ कि आज के इस वीडियो को पूरी जनकारी मिल गई होगी कि SBI के दोरा जो भी हमें reward point मिलते हैं उसे कैसे redeem गी आता है या फिर उसका कैसे यूज की आता है ठीफ एंस तो उमीद करते हूँ कि वीडियो को पसंद आई होगी जदी आपको ये वीडियो पसंद आता है तो पिलिस वीडियो का लाइक और सियर कर देना और हाँ फैंस इस यह इंटेस्टन देखने के लिए मेरे चैनल के सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि सब्सक्राइब करने के लिए एक वीडियो पर नहीं लगते हैं और जो भी मेरे वीडियो लाओंगा उसका नोटिफिकेशन भी सबसे पहले आपके बास मिल जागा और आप उस वीडियो के वही नोलेश लेफ आईएगा ठीफ एंस बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो के पूरा वाच करने के लिए